Hey everyone, welcome back to my new video. और आज के वीडियो में मैं आपके साथ chocolate Swiss roll की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो बहुत ही आसान है बनाना और खाने में तो ये अमेजिंग लगता है और बहुत ही आसान और कम से कम Ingredients के साथ बन के तैयार हो जाता है और बिल्कुल मार्केट स्टाइल Swiss roll आप घर पे बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए, मार्बल प्रिंट में हम आज Swiss roll बना के तैयार करेंगे घर पे और बहुत ही सिंपल Ingredients के साथ। और ये देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बन के तैयार होता है ये Swiss roll. तो फिर शुरू करते हैं इसे बनाना। Swiss roll या फिर किसी भी तरह का cake बनाने के लिए सबसे पहले अपने cake टिन को रेडी करके रख लेते हैं। उसके बाद हम वेट Ingredients और ड्राई Ingredients मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले cake टिन को रेडी करते हैं। तो cake टिन में इस तरीके से oil ग्रीस कर लीजिए या फिर maida डस्ट कर लीजिए या फिर केवल बेकिंग पेपर लगा के भी आप काम चला सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से oil ग्रीस कर लिया है। ऊपर से इस तरीके से हम बेकिंग पेपर लगा लेंगे ताकि हमें cake जो है उसे निकालने में आसानी हो। जो हम Swiss roll के लिए जो cake की जो शीट बनाएँगे उसे निकालना आसान हो जाए। चलिए अब हम वेट Ingredients को ड्राई Ingredients के साथ मिक्स करते हैं। तो सबसे पहले हम किसी भी बाउल के अंदर ले लेंगे oil. तो ये देखिए, मैंने लगभग दो चम्मच के करीब oil ले लिया है। एक से दो चम्मच oil लगेंगे और एक अच्छी Swiss roll की शीट बन के तैयार हो जाएगी। तो ये मैंने दो चम्मच के करीब oil ले लिया है। अब इसमें 100 ग्राम के करीब sugar पाउडर ऐड कर देंगे। तो मैंने sugar पाउडर ऐड कर दिया है। अब sugar पाउडर oil और oil को अच्छे से मिक्स करना है, मतलब sugar पाउडर और oil जो भी हम बटर या फिर जो भी फैट ऐड कर रहे हैं उसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए तो उसमें हम पानी ऐड करेंगे। आप चाहें तो पानी की जगह पे दूध भी ऐड कर सकते हैं। मैंने पानी का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पे पानी ऐड कर देंगे लगभग 50 ग्राम के करीब। अब हमने जो ड्राई Ingredients ऐड करना है वो हम ऐड कर लेंगे। तो मैंने maida, baking powd और baking soda मिक्स करके और इसे छान करके और इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है। तो ये कुल मिलाकर के लगभग 250 ग्राम के करीब है, मतलब 250 ग्राम के करीब मैंने maida, baking powd और baking soda को अच्छे से छान करके, सीव करके और इस वेट Ingredients के अंदर उसे ट्रांसफ़र कर दिया है। सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देखिए, हमारी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी टाइट है, तो यहाँ पे आप चाहें तो थोड़ा सा दूध या फिर पानी को मिक्स कर सकते हैं। अभी हम यहाँ पे इसे दो भाग में बांटेंगे, तो इसलिए मैं अभी इस यहाँ पे पानी नहीं मिक्स कर रही हूँ। तो सबसे पहले इसे दो भागों में हमें बांट लेना है, क्योंकि हम chocolate Swiss roll बना करके तैयार कर रहे हैं और उसे हम मार्बल प्रिंट देने वाले हैं। तो सबसे पहले हम इसमें वेनिला एसेंस ऐड कर देंगे। तो पूरे बैटर के अंदर लगभग चार से पाँच ड्रॉप के करीब वेनिला एसेंस ऐड कर दीजिए। तो लगभग चार से पाँच ड्रॉप के करीब वेनिला एसेंस ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। और ये देखिए, हमारा बैटर जो है बिल्कुल अच्छे से मिक्स है, इसमें कोई लम्स नहीं है। अब इसे हमें दो भागों में बांट लेना है, मतलब आधे बैटर को हम एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र करेंगे और आधे बैटर को हम एक बाउल के अंदर रखेंगे। क्यों, मैं आपको आगे बताती हूँ।
अब इस Swiss roll को हमें मार्बल का प्रिंट देना है या फिर आप ये कहें जिराफ की तरह का प्रिंट देना है तो इसे हमें दो भाग में बांट लेना। आधे में हम चॉकलेट या फिर cocopowder ऐड कर देंगे और आधे को हम सफ़ेद रखेंगे। तो बस एक बाउल के अंदर ये देखिए मैंने cocopowder ऐड कर दिया है। तो लगभग डेढ़ चम्मच के करीब हम इसमें cocopowder ऐड कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें डेढ़ चम्मच के करीब इसमें cocopowder ऐड कर दिया है। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद इसकी जो इसका जो बैटर है वो बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा। तो आप यहाँ पे पानी या दूध का इस्तेमाल करके इसकी कंसिस्टेंसी को परफेक्ट कर लीजिए, मतलब सही कर लीजिए। तो लगभग डेढ़ चम्मच के करीब मैंने cocopowder ऐड कर दिया। उसमें पानी या फिर दूध मिक्स करके उसकी कंसिस्टेंसी को बिल्कुल परफेक्ट करके तैयार कर लेंगे। इस cocopowder को बैटर के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी या दूध मिक्स करते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ध्यान रहे कि इसमें कोई भी लम्स ना हो, बिल्कुल इसे लम्स फ्री बना लेना है और कि इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट कर लेनी है, बिल्कुल उस तरीके से जैसे cake की कंसिस्टेंसी होती है, मतलब cake वाले बैटर की कंसिस्टेंसी होती है, कुछ उसी तरीके से इसे बना करके तैयार कर लेना है हमें। तो ये देखिए हमारा बैटर बन के तैयार हो चुका है। और ये हमारा दूसरा बैटर है जिसे हमने सफ़ेद रखा है क्योंकि हम मार्बल प्रिंट बना करके तैयार कर रहे हैं। तो बस दोनों बैटर को हमें अब बारी-बारी से अपने cake टिन के अंदर जो हमने रेडी करके रखा था उसमें ट्रांसफ़र करेंगे और कुछ मार्बल की डिज़ाइन बना करके हम तैयार करेंगे। तो मार्बल डिज़ाइन कुछ इस तरीके से बनाई जाती है। cake शीट हमारी जो है या Swiss roll की जो शीट है वो बिल्कुल पतली होती है। तो बस इस तरीके से बारी-बारी से हम दोनों कलर के जो बैटर है उसे ट्रांसफ़र करते जाएँगे और धीरे-धीरे हम देखेंगे कि हमारा जो हमारा जो Swiss roll सीट है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से मार्बल के डिज़ाइन में या फिर इस तरीके से जिराफ के डिज़ाइन में बन करके तैयार हो जाएगा। तो बस इस तरीके से एक ड्रॉप हमें वाइट कलर वाले बैटर को डालना है और एक ड्रॉप हमें इस तरीके से चॉकलेट वाले बैटर को इसमें ट्रांसफ़र करते जाना है। धीरे-धीरे आप देखेंगे कि हमारा जो प्रिंट है वो बिल्कुल मार्बल की तरह बनना शुरू हो जाएगा, बस इस तरीके से। अब आप चाहें तो बिल्कुल इसी तरीके से आप पूरे cake टिन में बना करके तैयार कर सकते हैं। एक बड़ा सा राउंड शेप बना करके तैयार कर सकते हैं या फिर जगह-जगह छोटे-छोटे इस तरीके से आप प्रिंट बना करके तैयार कर सकते हैं। तो वो आपकी मर्ज़ी है, आप जैसे बनाना चाहें वैसे बनाइए। बीच-बीच में इसे टैप टैप करते जाइए ताकि ये बैटर जो है वो फैलता चला जाए, क्योंकि Swiss roll बनाने के लिए हमें पतली शीट चाहिए होती है, बहुत मोटी शीट नहीं चाहिए होती है। तो बस इस तरीके से टैप करते जाइए और धीरे-धीरे इसे बढ़ाते जाइए। आप चाहें तो बिल्कुल एक ही बना करके तैयार कर सकते हैं बड़ा सा राउंड, या फिर इस तरीके से छोटे-छोटे राउंड बना करके आप एक शीट तैयार कर सकते हैं। मैंने छोटे-छोटे राउंड बना के एक शीट तैयार कर लिया है। आप चाहें तो एक बड़ा शीट बना करके तैयार कर सकते हैं राउंड शेप का।
आपकी मर्ज़ी जैसे आप चाहें बना करके तैयार करें। तो बस इस तरीके से ये देखिए हमारे Swiss roll की सीट, पतली सी शीट बन के तैयार हो गई है। इसे तीन से चार बार अच्छे से टैप कीजिए ताकि ये पूरे केक टिन के अंदर अच्छे से फैल जाए और जब आप इसे बेक करें तो ये परफेक्ट शीट बन करके निकले। अब जब हम इसे बना करके तैयार कर रहे होंगे तो हम अपने अवन को प्रीहीट कर देंगे 160 डिग्री पे 10 मिनट के लिए और 10 मिनट के लिए प्रीहीटेड अवन के अंदर 160 या फिर 150 डिग्री पर हम 12 मिनट के लिए इसे अच्छे से बेक करेंगे। 12 मिनट के अंदर हमारी Swiss roll की जो शीट है वो बन के तैयार हो जाती है। वो पतली होती है इसलिए 10 से 12 मिनट के अंदर ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से कुक हो जाती है और बन के तैयार हो जाती है। तो ये देखिए 12 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हमारे Swiss roll की जो शीट है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बन के तैयार हो चुकी है। चलिए इसे हम बाहर निकालते हैं और जब हम Swiss roll बना रहे होते हैं तो इसे गरम गरम ही हमें रिमूव करना होता है। तो बस इसे बाहर निकालिए। ये देखिए हमने Swiss roll की सीट को बाहर निकाल दिया। अब इसे बाहर निकाल के हमें तुरंत इसको शेप देना होता है। मतलब अगर आप इसे ठंडा करेंगे तो फिर ये हार्ड हो जाएगा और शेप देने में हमारा जो Swiss roll है वो टूट जाएगा। तो आप इसे तुरंत फटाफट से फोल्ड करना शुरू कीजिए। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें इसे फोल्ड करना है। राउंड शेप में घुमाते हुए इसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद इसे पाँच से सात मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये जो Swiss roll है वो शेप ले ले, मतलब Swiss roll का शेप ले ले, हमारी जो शीट है वो Swiss roll का शेप ले ले। तो बस इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज के अंदर रखिए इस तरीके से फोल्ड करके और 10 मिनट के बाद हम इसके ऊपर व्हिप क्रीम से अच्छे से क्रीमिंग करेंगे। 10 मिनट के बाद अपने Swiss roll की सीट को ये देखिए बाहर निकालेंगे और इसके ऊपर की लेयर पे हम क्रीमिंग करना शुरू करेंगे। तो बस आप चाहें तो नीचे वाले लेयर को ऊपर कर सकते हैं या फिर ऊपर वाले लेयर को नीचे कर सकते हैं, जो भी डिज़ाइन आपको पसंद हो। तो ये मैंने व्हिप क्रीम ले लिया है, ये सिंपल व्हिप क्रीम है, इसमें मैंने सिर्फ वेनिला एसेंस ऐड किया है। अब इसे अच्छे से इसके ऊपर क्रीमिंग करना है हमें। तो आप चाहें तो स्पैचुला का हेल्प ले सकते हैं या किसी भी स्पून की हेल्प से आप इसके ऊपर क्रीमिंग कर लीजिए। एक पतली सी लेयर हमें बना करके तैयार करनी है इसके ऊपर, तो एक पतली सी लेयर बना लीजिए। ये देखिए इस तरीके से हमें इसके ऊपर एक पतली सी लेयर बना लेनी है और इस शीट को वापस से हमें उसी तरीके से फोल्ड कर देना है जैसे हमने पहले किया था। राउंड शेप दे देना है और उसके बाद अपने Swiss roll को हमें आधे घंटे के लिए फ्रिज के अंदर या फिर 15 से 20 मिनट के लिए फ्रीजर के अंदर रख देना है ताकि हमारा जो Swiss roll है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से सेट हो जाए। तो बस इस तरीके से क्रीमिंग कीजिए और उसके बाद इसे हम फ्रिज में या फिर फ्रीज़र में रख सकते हैं।
तीस मिनट के लिए फ्रिज में या फिर बीस मिनट के लिए फ्रीज़र में रखिए। उसके बाद अपने बेकिंग पेपर को रिमूव कर दीजिए और ये देखिए हमारा परफेक्ट Swiss roll बनके तैयार हो चुका है। अब आप इसे कट करिए, मनचाहे डिज़ाइन में कट कर सकते हैं, राउंड शेप में कट कर सकते हैं और अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ आप इसको इंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए परफेक्ट Swiss roll बनके तैयार हो चुका है। आप इसे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इंजॉय कीजिए। ये खाने में सुपर यमी और सुपर टेस्टी लगते हैं और देखने में ये बहुत ही लाजवाब लगते हैं। तो बस इस तरीके से घर पे Swiss roll बनाकर तैयार कीजिए और उसे इंजॉय कीजिए।